दल रहा है एक और शांत दिन तारू का एक छोटा सा गाउं जो बसा है पच्चीस किलो मीटर दूर लद्दाख के ले शहर से भारत के उत्तरी छोर पर 72 घरों और तकरीबन 500 लोगों के आबादे वाले गाउं तरू के ज़्यादा तर लोग ठेती करते हैं और सदियों से सुकून भरी शांत संदुष्ट जिन्दगी जी रहे हैं हलांके इस शांत गाउं के भूले भाले गाउंवासियों ने वक्त का वो दर्दनाक दौर भी देखा है जिसे वो आज तक नहीं पुला पाए अगस्त 2010 की वो काली रात जब गहरी नीन में सोई इस गाउं पर मौत बादल पटने के एक विक्राल रूप में तूट पड़ी देखते देखते पानी का प्रचंड रूप कीचर के सहलाप के साथ साथ सब कुछ मठिया मेट करते हुए घरों फसलों और सभी खुदरती तथा मनुष्य निर्मित्सन रचनाओं को गिराते बहाते हुए गुसर गया प्रक्रिति के इस विक्राल विनाशकारी रूप के सामने कोई नहीं टिक सका लद्दाख के लोगों ने ऐसी तबाही पहले कभी नहीं देखी थी जैसे ही IDBI बैंक को इस आपदा की पूरी स्थिति की जानकारी मिली उसने अपनी CSR गतिविधी के रूप में तारू गाओं को फिर से बसाने में एक सक्रिय भूमी का निभाने का संकल्प ले लिया क्योंकि बात चाहे राष्ट निर्मान में भागिदारी की हो या आम आदमी को प्रभावित करने वारी आपदाओं से निपटने की IDBI बैंक ने हमेशा आगे बढ़कर समाज के प्रती अपनी जिम्मेदारी को निभाया है The unprecedented flash floods of August 2010 in Ladakh caused substantial economic loss to the people of Leh in general and villager of Tauru in particular. Critical economic infrastructure such as canals, foot bridges, motorable bridges were either washed away or buried under debris, further compounding the villager's misery. With a clear goal of transforming the lives of people of Tauru village, IDBI bank joined hands with the Tata Institute of Social Sciences and Ladakh Atenuma Seal Development Council to rebuild Tauru as a model village as well as to promote the overall development of Ladakh region. Bank ने जल्दी ही महसूस किया कि इस राहतकारी में उसे अनुभवी विशेशग्यों की जरूरत पड़ेगी और अस्थानिये लोग जो जो जमीनी हखिकत को समझते हैं, उनको इसमें शामिल करना भी जरूरी होगा. When we looked around, we found that Tata Institute of Social Sciences, they had been doing good work in that area, and they had done it in collaboration with the local administration and the Ladakh Autonomous Hill Development Council. IDBA was clear from day one that why it is important to demonstrate a model village, and they had an idea. The idea being that can we develop a village as a model village for rehabilitation, where not only you improve the physical conditions of clearing the land of boulders and making agriculture possible, but also to create housing of a durable kind. In Anokhi partnership का उद्देश था, तारू को एक मॉडल गाउं के रूप में फिर से बसाना. पूर्व निर्धारित प्रोग्रामों के जरिये और लद्दाख शेतर के समग्र विकास के लिए स्थानी विकास के माध्यमों की क्षमता निर्मान करना, समुदाए आधारित संगठनों, स्वैम सहायता समुहों, सेल्फ हेल्प ग्रूप्स और को आपरेटिव्स को मजबू के सही तरीका यही होगा के गाउं के पुनर निर्मान कारे में गाउं के लोगों को शामिल किया जाए, उन्हें अपने पुनरवास की योजना बनाने और उस पर अमल करने के क्षमता प्रदान की जाए. by his ability to actually tell me, how many bags of cement had actually gone into that work till that point of time. So it occurred to me that the involvement of the local people was something that had fused in with the efforts that they were doing and that's really heartening. आईडीबी एक ऐसा बेंक है जिन्होंने एक थोस कदम लेके सही महनूं में डॉलप करने के लिए पैसा दिया है यहां पर केपेस्टिप बेर्डिंग के लिए उन्होंने बहुत खर्चा किया है एक पुझे ले गाय है जिसमें हमारे जो ग्रच्जूर ले रिरिशिप है जिसे पंचायत मेंबर से उनको दुस्तान के दूसरे जगार ले जाके उनको एजोकेट किया है यह चीजे वाकी लदाख के औरल डॉलमें में बहुत है फायदा हुआ इड़ी बेंग के तरफ से जो टीज के तरफ से जो यह आपी लदाख आटोमें हीड डॉलमें तीनों मिला कर हम तरू आलों को जो पैसा रिलीज किया है गाउँ आले तो बहुत खुश है लदाख क्षेत्र के सरपंचों के लिए कई क्षमता निर्मान वर्कशॉप्स का आयोजन किया गया जिससे समुधाय प्रणाली को और मजबूत किया जा सके और पंचाइदी राज संस्थाओं के विकास वप्रशासन के विभिन ने विश्यों पर पंचाइद के नेताओं के ग्यान को एक ही कृत किया जा सके विभिन महिला स्वयम सहायता समुहों के वर्कशॉप्स भी आयोजित किया गया लेह जिले में कारिरत महिला स्वैम सहायता समुहूं का डेटा बेस तैयार किया गया ताकि उनके विकास के लिए असरदार करणनीतियां बनाई जाएं। तुरंत ध्यान दिये जाने के लिए कुछ गती विदियों को चुना गया जैसे की सीचाई की नहरों का पुनर निर्मार्ण। 2010 के भीशन जल सैलाब ने यहां की अर्थ व्यवस्था के आधार इंफरास्ट्रक्चर को भारी नुकसान पहुँचाया था। तारू के लोगों का मुख्य पेशा खेती है। इसलिए सीचाई की नहर, खड़ी फसलों, पेड़ पौदों और खेती की जमीन और दूसरी बुनियादी संड़चनाओं के सत्तर प्रच्छत से ज्यादा तबाह हो जाने से यहां आजीविका यानि रोजी रोटी का संकट पैदा हो गया था। समाज के विकरते ताने बाने को समारने के लिए अब पहली जुरूरत थी घरों को रिपेर करना, नहरों का फिर से निर्माण करना और इस कारी को प्राथमिक्ता के साथ शुरू कर पहले वर्ष में ही पूरा कर दिया गया। पीने के पानी की टंकी करपुनर निर्माण तारू के पीने के पानी की टंकी को इतनी गंभीर क्षटी पहुची थी कि वो इस्तेमाल के लायक ही नहीं बची थी इस वज़े से गाउंवाले साफ पानी के एक मात्र स्रोथ से वंचित हो गई थे। इसलिए पीने के पानी को जमा करने की प्रनाली को फिर से बनाया जाना भी बिल्कुल जुरूरी हो गया था। इसमें टूटी टंके के अंदर से कीचर और मलवे को निकालना और नए मजबूत कॉंक्रिट के स्लैब्स जालना और ढह गई दिवारों को फिर से खड़ा करना शामिल था। प्रोजेक्ट के अंतरगत इस काम को पूरा किया गया और गाउं को एक बार फिर पीने का पानी उपलब्ध कराया गया जलाशाय का निर्माण तारू गाउं से होकर बहने वाली जलदहरा के उचित तरीखे से इस्तिमाल के लिए एक जलाशाय के निर्माण की जरूरत समझी गए जिससे कि तारू के किसानों किसी चाई की आवशत्ताओं को पूरा किया जा सके इसके लिए एक अनुभवी सिविल एंजिनियर की सेवाइं ली गई और गाउं के स्थानिये लोगों ने इस काम में मदद की एवं गाउं के सर पंच तथा चुने हुए प्रतिनिध्यों ने इस कारे की देख रेक की साइट की भावगोलिक सितिक अनुसार जलाशाय का आकार प्रकार सीमित है हलांकि एंजिनिर द्वारा नए अनुठे डिजाइन की इस्तिमाल किया गया है जलाशाय की उपरी सन्रचना पर कारे किया गया है पानी के सही इस्तेमाल से अब गाउं की क्रिशे आमदनी बढ़ी है जल सेलाब ने यहां इस ख़दर तबाही मचाई थी कि घाटी 6 मीटर गहराई और 10 मीटर चौड़ाई तक फट गई थी गाउवालों के लिए जिसे पार करना नामम्किन था इसलिए गाउं में आवागमन को आसाल करने के लिए इन संपर्क सड़कों का जल्दी से जल्दी निर्मान सुरूरी था जल धारा की दोनों तरफ दो नई संपर्क सड़कें और वाहन पूल बना गए परियावरन को कम से कम खशते पहुचाने के उद्देश्य से इनका डिसाइन सरकारी सिविल एंजिनेर ने स्ट्रॉक्चरल डिजाइन्स और सिविल एंजिनेरिंग के स्टैंडर्स के आधार पर तैयार किया था निर्मान कारे के दोरान एंजिनेरिंग के स्थानिय हुनर और अनुभव का भी लाब उठाया गया महिलाओं के लिए आम सुविधा केंदर प्रोडिट के संकल्पना अवस्था में आवशक्ता विशलेशन यानि नीड एनलेसिस के दौरान तै किया गया था ताके गाओं के स्थ्रियों के लिए एक आम सुविधा केंदर होना चाहिए जहां आकर वेहस्त शिल्प सीख सकें और सामाजिक गतिविधियों से जुड़ सकें ये केंदर गाओं के मद्य भाग में एक मंजिला इमारत के रूप में बनाया गया है जिसमें पैसिफ सोलर हीटिंग डिजाइन का इस्तेमाल किया गया है ये सर्दियों में सोलर उर्जा को उष्मा के रूप में एकत्रित, भंडारित और वित्रित करता है एवं गर्मियों में सोलर उष्मा को अस्विक्रित करता है इस भबन का इस्तेमाल महिलाओं से जुड़े विशयों जैसे के स्वास्त प्रसूते और आजीविका पर प्रशिक्षन और सेमिनारों के आयोजन के लिए भी किया जाएगा तारू गाओं के जल सैलाब से तबाही के बाद उनर निर्मान प्रोजेक्ट के काम्याबी के साथ पूरा होने पर IDBI Bank बहुत ही संतुष्टे और गर्व महसूस करता है बेशक अब तारू के उत्साही लोग अपनी धर्ती पर मजबूती से पाऊं जमा सकेंगे On the successful completion of the Taro Village Rehabilitation Project It gives me great pride to see the exceptional outcome of IDBI Bank's efforts that has helped the spirited people of Taro Village to stand on their feet again In my capacity as MD and CEO of IDBI Bank, it is my privilege and pleasure to be associated with such a noble cause प्यूंद लोच्शों बड्यूंद लुजका लेशन साथावी धर्शद्द कर देष्पार्श द्साचे लोग निए लोग इनाश्ट की चारो जोजाची मारी मुन तो उस्मानी उसी एफादा जारी नंडोझ तो नमसाची साची साप्सो औ Courtneywood तो क्या क्वास चुबे चुझा चुटा चुबे चुझा चुझ्यादा जान वे मुन्टे नंबे आमना झाले!